नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका the news launcher के इस यूट्यूब मंच पर। दोस्तों, लोकसभा चुनाव के लिए पांच चरणों में 428 सीटों पर वोटिंग खत्म हो चुकी है और अब बचे हुए दो चरणों में 115 सीटों पर वोटिंग बची हुई है। एक जून को 25 मई और 1 जून को बचे हुए दोनों चरणों की वोटिंग हो जाएगी और उसके बाद 4 जून को आपके सामने नतीजे होंगे। लेकिन 25 मई को जिन सीटों पर वोटिंग होनी है उन सीटों पर नजर दौड़ाने पर साफ दिखाई देता है कि एक सीट जो सबसे हॉट सीट बनी हुई है उस सीट का नाम है उत्तर पूर्वी दिल्ली। kanhaiya kumar बनाम manoj tiwari, और जहां kanhaiya kumar चुनाव लड़ते हैं वो सीट हॉट सीट हो ही जाती है। याद कीजिए पिछला लोकसभा चुनाव, तब राज्य दूसरा था, पार्टी दूसरी थी, साल दूसरा था और मंजर भी दूसरा था। जगह थी बेगूसराय, राज्य था बिहार और पार्टी थी भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी यानी सीपीआई। kanhaiya kumar चुनाव लड़ रहे थे और पूरे देश भर की मीडिया, ऐसा लग रहा था कि चुनाव तो सिर्फ बेगूसराय में ही हो रहा है। पूरे देश की मीडिया का जमावड़ा बेगूसराय में था। वजह kanhaiya kumar. लेकिन साल भी बदला, kanhaiya kumar की पार्टी भी बदली और इन सब के बीच उत्तर पूर्वी दिल्ली पर भोजपुरी गायक manoj tiwari के सामने kanhaiya kumar उतर गए। कांग्रेस पार्टी के टिकट पर उतर गए। राहुल गांधी के साथ 4200 किलोमीटर की पदयात्रा करने के बाद उतर गए। और जब kanhaiya kumar चुनाव लड़ रहे हैं तो kanhaiya kumar अकेले नहीं है, उनके पीछे सिर्फ कांग्रेस पार्टी नहीं है, उनके पीछे सिर्फ राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे की ताकत नहीं है, उनके पीछे इंडियाअलायंस की ताकत है और सबसे बड़ी बात कि दिल्ली की सत्तारूढ़ आम आदमी पार्टी की भी ताकत है। 2019 का जब लोकसभा चुनाव हुआ था तो कांग्रेस पार्टी ने इस सीट से शीला दीक्षित को उतारा था और शीला दीक्षित 3 लाख वोटों के अंतर से 15 साल तक दिल्ली की मुख्यमंत्री रही शीला दीक्षित। उस बालाकोट सर्जिकल स्ट्राइक के माहौल में 3 लाख से भी ज्यादा वोटों के अंतर से चुनाव हार गई थी। लेकिन याद रखिए, तब कांग्रेस अलग लड़ रही थी, आम आदमी पार्टी अलग लड़ रही थी और पुलवामा बालाकोट के बाद का माहौल भी दूसरा था। आज वैसा कोई माहौल भी नहीं है और कांग्रेस और आम आदमी पार्टी इंडिया गठबंधन के तहत दिल्ली में और हरियाणा में, इन दो राज्यों में बहुत मजबूती से चुनाव लड़ रही है। तो इस चुनाव को किस तरह से देखा जाए? manoj tiwari 2014 में भी जीते, तब दूसरे नंबर पर प्रोफेसर आनंद कुमार थे आम आदमी पार्टी के, उन्हें हराया था। और 2019 में भी जीते, 7,87,000 के करीब वोट लाकर जीते, तब हराया शीला दीक्षित को। तीसरे नंबर पर तब आम आदमी पार्टी थी। और उस चुनाव में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के वोटों को जोड़ दे तो 6,11,000 वोट होते हैं, यानी लगभग पौने दो लाख वोट ही manoj tiwari से कम। लेकिन आज की तारीख में क्या पिछले आंकड़ों पर चुनाव हो रहा है? कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच गठबंधन जरूर है, लेकिन इस गठबंधन के बावजूद मत भूलिए ये वही इलाका है उत्तर पूर्वी दिल्ली जहां सीलमपुर भी आता है, जहां सांप्रदायिक तनाव की खबरों ने 2020 के दौर में दिल्ली को और दिल्ली के मिजाज को परिभाषित करने की कोशिश की थी। हुआ कुछ नहीं। बावजूद इसके विधानसभा एमसीडी दोनों पर दिल्ली में आम आदमी पार्टी काबिज हो गई। भारतीय जनता पार्टी के हाथ से एमसीडी भी छिन गई। लेकिन अब के हालात देखिए, अब आम आदमी पार्टी और कांग्रेस एक मंच पर है। तीन सीटों पर कांग्रेस पार्टी चुनाव लड़ रही है, जिसमें से एक सीट उत्तर पूर्वी दिल्ली की भी सीट है। इस सीट की पहचान कैसे है? सिर्फ सीलमपुर से नहीं है, इस सीट पर घोंडा का इलाका भी है, इस सीट पर करावल नगर बुराड़ी का इलाका भी है, जहां बहुत बड़ी तादाद बिहारी मतदाताओं की है, खासकर मिथिला और पूर्वी उत्तर पूर्वी बिहार के उस इलाके की जिस इलाके से kanhaiya kumar आते हैं। और इस सीट पर दिल्ली यूनिवर्सिटी का इलाका भी आता है, तिमारपुर की झुग्गी और सरकारी कॉलोनियां भी आती है। तो इसके साथ साथ मुखर्जी नगर की यूपीएससी के तहत आईएएस आईपीएस तैयार करने वाली वो नर्सरी भी आती है। कहां से देखें? सोनिया विहार, वजीराबाद, बुराड़ी, करावल नगर, तिमारपुर, दिल्ली यूनिवर्सिटी, घोंडा, सीलमपुर, शाहदरा, कैसे देखा जाए इस लोकसभा सीट को? इस लोकसभा सीट पर manoj tiwari के लिए हालात पिछली बार जैसे नहीं है। भोजपुरी गाने वो गाते हैं, कई गाने रिंकिया के पापा काफी पॉपुलर भी रहे, तो कई गाने उन्हें अश्लील गायकों की श्रेणी में भी खड़ा करते हैं। और जब बात अश्लीलता की हो रही हो तो अश्लीलता को से भोजपुरी को मुक्त कराने का जिम्मा लेकर आगे बढ़ रही नेहा सिंह राठौड़ जब kanhaiya kumar के मंच पर पहुंच गई और kanhaiya kumar के पक्ष में अपील करती देखी, तो क्या मैथिली क्या भोजपुरी, सब कुछ एक होता हुआ दिखा है। और जब ये एक होता हुआ दिखा तो ध्यान रखिए इसी इलाके में वो बुराड़ी, जहां से संजीव झा आम आदमी पार्टी के टिकट पर सबसे ज्यादा वोटों से विधानसभा चुनाव जीतने वालों में से एक होते हैं। ये यूं ही नहीं होता। kanhaiya kumar की अपनी पर्सनालिटी है, छात्र नेता की छवि है जो डीयू और मुखर्जी नगर के इलाके को प्रभावित करती है। संत नगर, बुराड़ी बुराड़ी के इलाके में, वजीराबाद के इलाके में बिहारियों की एक बड़ी मौजूदगी है और उस मौजूदगी में manoj tiwari तभी तक बिहारियों के बीच वोट बटोरने में कामयाब थे जब तक kanhaiya kumar के रूप में कोई छात्र नेता नहीं आया था। वो shiladixit पर भारी पड़ सकते थे बिहारी चेतना को लेकर, kanhaiya kumar पर भारी पड़ेंगे इसकी संभावना क्षीण होती हुई दिखाई दे रही है।
इस इलाके को एक गुजर बहुल इलाका भी माना जाता है। यहाँ गुजर मतदाताओं की अच्छी खासी तादाद है और उसी को देखते हुए जैसे ही राजस्थान का चुनाव खत्म हुआ, कांग्रेस ने सचिन पायलट को यहाँ की कमान दे दी। सचिन पायलट मौजूदा दौर में कहें तो इस देश में गुजरों के सबसे बड़े नेता, सबसे बड़े और चमकदार चेहरे गुजरों के, राजेश पायलट के बेटे, राजस्थान में राजस्थान का भविष्य माने जा रहे हैं, अगले मुख्यमंत्री के तौर पर भी उन्हें देखा जाता है। वो जब दिल्ली में कमान संभाल रहे हैं तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि गुजर वोटरों का जो एक तरफा समर्थन पिछले दो लोकसभा चुनाव में नरेंद्र मोदी की लहर के साथ जुड़कर, पुलवामा बालाकोट के भावनात्मक उबाल के साथ जुड़कर, जब manoj tiwari को कैंडिडेट मत देखो, माहौल देखो, इस आधार पर मतदान कर रहा था, तो आज न तो कैंडिडेट दिखाई दे रहे हैं, न माहौल दिखाई दे रहा है, आज बस परिस्थितियां दिखाई दे रही है। और उन परिस्थितियों में सचिन पायलट दिखाई दे रहे हैं जो मजबूती के साथ वहां डटे हुए हैं। किस रूप में kanhaiya kumar के चुनाव को आप देखते हैं? कांग्रेस पार्टी दिल्ली में तीन सीटें लड़ रही है, चार सीटें आम आदमी पार्टी लड़ रही है, बाकी छह सीटों के हालात, सातों सीटों के हालात बताने के क्रम में मैंने कुछ दिन पहले भी आपको बताया था, लेकिन हमारे दर्शकों की बहुत ज्यादा रुचि थी कि kanhaiya kumar का क्या हो रहा है। तो kanhaiya kumar का चुनाव हम ये कह नहीं सकते कि एक एक तरफा चुनाव है। ये चुनाव kanhaiya kumar के पक्ष में झुका हुआ है, ये बात हम आज के दिन नहीं कह सकते, लेकिन ये बात जरूर कह सकते हैं कि ये चुनाव भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत मुश्किल चुनाव है। ये हालात जरूर बन गए हैं, बेहद कांटे का मुकाबला है। manoj tiwari की अपील पहले भी नहीं थी, अब भी नहीं है, लेकिन kanhaiya kumar की कुछ अपील है। कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बेस वोट पहले भी थे, भारतीय जनता पार्टी के बेस वोट भी पहले भी थे, जो आज भी है। लेकिन दिल्ली के अंदर अगर जातीय राजनीति कहीं थोड़ी बहुत देखनी हो तो एक दक्षिण दिल्ली की सीट है जहां रामवीर सिंह बिधूड़ी बनाम सही राम पहलवान के बीच मुकाबला है, और एक उत्तर पूर्वी दिल्ली के की सीट पर आप देख सकते हैं जहां एक बिहारी उपराष्ट्रवाद भी है और दोनों कैंडिडेट अपने आप को बिहारी कहते हैं, तो उसके साथ साथ छात्रों की चेतना भी है। तिमारपुर की सरकारी कॉलोनी बहुत बड़ी कॉलोनी है, वहां जाकर के आप देखें तो पता चलेगा कि ओल्ड पेंशन स्कीम की डिमांड करने वाले सरकारी कर्मचारियों की बड़ी तादाद है, वैकेंसी को लेकर परेशान नौजवानों की तादाद है। और इसी इलाके के मुखर्जी नगर हो या ग्वायर हॉल हो, rahulgandhi छात्रों के साथ टपरी पर बैठकर चाय पीते हुए भी देखे गए और कैंटीन में खाना खाते हुए भी दिल्ली यूनिवर्सिटी में देखे गए थे। और उस सीट से जब kanhaiya kumar मैदान में है, मुकाबला तो कड़ा होगा। कुछ योगदान मुकाबला को कड़ा बनाने में kanhaiya kumar का होगा, तो ज्यादातर योगदान आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के गठबंधन का होगा। मुकाबला कौन जीतेगा, 25 तारीख की शाम तक कुछ झलक मिल जाएगी, जब वोटिंग हो जाएगी तब, और उसके बाद 4 जून को तो आपके सामने आ ही जाएगा। लेकिन आज के माहौल में आप कहें तो manoj tiwari भूतपूर्व सांसद हो जाए तो कोई आश्चर्य नहीं होना चाहिए, या kanhaiya kumar एक बार फिर चुनाव में करीबी मुकाबले में मात खा जाए तब भी आश्चर्य नहीं होना चाहिए, क्योंकि जीत की संभावनाएं जब आमने सामने की लड़ाई है, बेहद कड़ी चुनावी लड़ाई है, तो इस कड़े चुनावी मुकाबले में जिसके वोटर बूथ तक ज्यादा बड़ी संख्या में आएंगे, जिसके वोटर जनमत को प्रभावित करने की दिशा में ज्यादा आगे बढ़ेंगे, तो साफ दिखाई देता है कि वहां हालात उसके पक्ष में होंगे। नरेंद्र मोदी का चेहरा आज भी सबसे बड़ी आस है manoj tiwari की, तो राहुल गांधी की गारंटी भी सबसे बड़ी आस है kanhaiya kumar की। कैंडिडेट गौन हो जाता है, लेकिन कैंडिडेट पर जब थप्पड़ चलते हैं, भीड़ के बीच कोई असामाजिक तत्व घुसकर थप्पड़ मारने की कोशिश कैंडिडेट को करता है, तो वो थप्पड़ उसकी गूंज सहानुभूति में भी बदल सकती है। थप्पड़ मारने वालों का लोगों ने इलाज कर दिया। वैसे किसी का इलाज इस तरह से नहीं होना चाहिए, ना तो किसी को किसी को थप्पड़ मारने की हद तक जाना चाहिए और ना ही उसका समर्थकों द्वारा वैसा इलाज होना चाहिए। लेकिन माहौल जो बना, उस माहौल ने जाने अनजाने में, टीवी इंटरव्यू में जो आप देख रहे हैं manoj tiwari रोते हुए नजर आ रहे हैं, तो जाने अनजाने में उन्हें रोने पर विवश जरूर कर दिया, ये जरूर कह सकते हैं। मैं फिर कह रहा हूं, kanhaiya kumar की वजह से वहां मीडिया अटेंशन जरूर बना है, लेकिन क्योंकि वह देश के बड़े छात्र नेताओं में रहे हैं, ये अलग बात है, बड़बोले भी हैं, इससे इनकार नहीं कर सकते, और बड़बोले तो manoj tiwari भी हैं, किसे कम कहा जाए। पत्रकारों के साथ बुलेट पर और मोटरसाइकिल पर घूमकर ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे, गोदी मीडिया के लोगों के साथ तो वो कर सकते हैं, वास्तविक मीडिया के लोगों के साथ वो बैठ नहीं सकते। और जनता सब कुछ देख रही है। लेकिन kanhaiya kumar भी जब इस देश की अस-, असली मीडिया के सामने बैठते हैं तो कई बार सीमा रेखा को लांघते हुए नजर आते हैं। तो सीमा रेखा लांघने वाले और सीमा रेखा को से बिल्कुल अनजान रहने वाले, इन दो लोगों के बीच चुनावी मुकाबला है। और इस चुनावी मुकाबले का बड़ा दिलचस्प नजारा आपको 25 मई को वोटिंग में, छठे चरण की वोटिंग में देखने को मिलेगा। इंतजार कीजिए। यहां अल्पसंख्यक, बहुसंख्यक, अगड़ा पिछड़ा कुछ नहीं होना है। यहां जो भी होगा व्यक्तित्व की लड़ाई है। राहुल गांधी के सहारे kanhaiya kumar, अरविंद केजरीवाल के सहारे kanhaiya kumar और नरेंद्र मोदी के सहारे manoj tiwari. तो देखते रहिए इस दिलचस्प मुकाबले को और इंतजार कीजिए होता क्या है। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।